हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम लोग Bihar STET का कंप्लीट प्रिपरेशन कर रहे हैं। सुबह ग्यारह बजे पढ़ते हैं हम लोग टेक्निकल पोर्शन, दोपहर के तीन बजे पढ़ते हैं हम लोग General science और रात के आठ बजे पढ़ते हैं हम लोग Current Affair. तो अभी बजे सुबह के ग्यारह, हम लोग नेटवर्किंग स्टार्ट किए हैं अभी। हम लोगों ने नेटवर्किंग के पार्ट वन देख लिया, हम लोग उसका आज पार्ट टू देखने वाले हैं। तो देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ अगर थ्योरी रहेगा तो थ्योरी भी देख लेंगे। पहले आते हैं वो लेयर में। आपको पता है कि जब नेटवर्किंग बात आते हैं तो नेटवर्किंग में दो इंपॉर्टेंट लेयर है। एक का नाम ओ एस आई लेयर मतलब ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन लेयर, एक का नाम है आपका T C P I P layer मतलब क्या है इसका ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल। देखिए मैंने कल क्वेश्चन कराया था, उन्होंने पूछा था T C P I P layer में कितना लेयर होता है, तो उस ऑप्शन मैंने पाँच मारा था। मैंने आपको कहा था कि अगर चार है तो चार मारना है आपको और पाँच है तो पाँच मारना है आपको, लेकिन और चार पाँच दोनों रहे तो आपको चार मारना है, याद रखना है आपको। देखिए इसमें आपको सात लेयर होता है, physical layer, data link layer, network layer, transport, session, presentation और एप्लीकेशन। इस सब में काम क्या क्या होता है आपको इतना तो नहीं पूछेगा एग्जाम में, लेकिन हाँ ये पूछ सकता है कि आपको पहला लेयर कौन सा होता है, लास्ट लेयर कौन सा होता है, इसलिए आप लेयर याद कर लें। ये पूछ सकता है कि आपका इस कौन सा लेयर मिला के ये लेयर बनता है। मान लीजिए देखिए आपका नेटवर्क लेयर को हम लोग फिजिकल लेयर कहते हैं, इंटरनेट लेयर को हम लोग ये कहते हैं, और लास्ट के तीन लेयर है ना आपको, देखिए एक दो तीन, इस तीनों मिला के हमारा ये बनता है। ये पूछ सकता है आपसे एग्जाम में, ठीक है आपसे। और उसके अलावा क्या पूछ सकते हैं, पूछ सकते हैं डेटा लिंक लेयर कितने इसमें बटा हुआ है, ये सब पूछ सकता है आपसे। तो देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर का आज, देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं हम लोग। Which communication mode transfer their data in one direction at a time. ये क्वेश्चन मैंने आपको कल भी समझाया था। अगर एक बार में आपका एक डायरेक्शन में काम कर रहा है तो आपको हो जाएगा option number A simplex, option number B half duplex, option number C full duplex, option number D single duplex. अगर आपको एक डायरेक्शन में काम कर रहा है डेटा और एक बार में काम कर रहा है तो इसका हो जाएगा आपको सिंप्लेक्स। अगर आपका डायरेक्शन दो है, मतलब कि जा भी सकता है और आ भी सकता है, लेकिन वन वे है, एक बार में एक ही जाएगा, उसको कहेंगे हाफ डुप्लेक्स। और अगर ऐसा हो कि आपको टू वे हो, मतलब कि आपको डायरेक्शन आएगा भी और जाएगा भी और दोनों एक साथ हो सकता है, उसको कहेंगे हम लोग फुल डुप्लेक्स। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिंप्लेक्स हो जाएगा आपको। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बत्तीस, parallel communication and serial communication uses dash and dash number of bit at a time. Option number A आठ एंड सोलह, ऑप्शन नंबर बी एक और आठ, ऑप्शन नंबर सी आठ और एक, ऑप्शन नंबर डी सात और आठ। अगर आप बात करेंगे पैरेलल कम्युनिकेशन का तो एक साथ उन, उसमें आपका आठ बिट आता है, लेकिन बात करेंगे आपको सीरियल कम्युनिकेशन का, मतलब कि एक बार में एक, तो उसमें आपको आएगा एक बार में एक बिट आएगा। इसका आपको एक ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आज का तीन देख, हम लोग देखते हैं, तेज़ी से देखते हैं हम लोग। अजैक्स स्टैंड फॉर, आपका अजैक्स बहुत अच्छा होता है। आप लोग फेसबुक यूज़ करते हैं, आप देखते होंगे बिना हम लोग कमेंट मान लो कुछ कमेंट करते हैं, कमेंट लिखने के बाद सीधे आपको कमेंट पहुंच जाता है बिना पेज को रिफ्रेश किए। मतलब अजैक्स की है, अजैक्स बिना पेज को रिफ्रेश किए आपको वो काम करवा देता है। तो अजैक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Option number A, asynchronous JavaScript and XML, option number B advance JavaScript and XML, option number C आपका asynchronous JavaScript and XML, option number D advance JavaScript and XML. इसका आपको एक ऑप्शन नंबर है asynchronous JavaScript and XML. Ajax आपका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं हम लोग। The number of bit per second is called. देखिए अगर आपको एक बार में जितना नंबर ऑफ बिट ट्रांसफर हो रहा है पर सेकंड, हम लोग उसको क्या कहते हैं? Option number A baud rate, option number B bit rate, option number C bandwidth, option number C latency. देखिए number of bit per second हम कहते हैं बिट रेट कहते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखते हैं हम लोग। The number of signal transmitted per unit time. देखिए इसमें क्या है, उसमें नंबर ऑफ बिट था और इसमें नंबर ऑफ सिग्नल है। इसमें आपको एक सिग्नल में आपका दस बिट होगा, अगर पचास बिट होगा, आपको एक सिग्नल में जितना चाहे उतना बिट ट्रांसफर हो सकता है। तो इसमें क्या है, number of signal transmitted per unit time, और जब पर सेकंड नहीं आवे, पर घंटा हो सकता है, पर मिनट हो सकता है, पर सेकंड कुछ भी हो सकता है। तो हम लोग उसको क्या कहते हैं? Option number A baud rate, option number B bit rate, option number C latency, option number D turn around time. इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका बाउड रेट हो जाएगा, number of signal transmit per unit time. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर देखते हैं थर्टी सिक्स देखते हैं हम लोग। Modulation is which type of conversion. आपका जो होता है मॉडुलेशन वो किस टाइप का कन्वर्जन होता है? Option number A digital to analogue, option number B analogue to analogue, option number C digital to digital, option number D both A and B. देखिए किसी भी सिग्नल से अगर हम लोग चेंज कर रहे हैं एनालॉग में तो उसको कहेंगे हम लोग मॉड्यूलेशन, ठीक है। अगर डिजिटल क्या होता है आपका, और आपका इस ऐसे आपको आपका ग्राफ हो, आपका जो आपका सिग्नल ऐसी तरह हो, लेकिन चाहते हैं वो दूर तक भेजना, तो हम लोग दूर तक भेजने के लिए हमको उसको एनालॉग में चेंज करना पड़ता है। एनालॉग मतलब इस टाइप का हो गया, ठीक है। अगर डिजिटल चेंज करें एनालॉग में तब भी हम लोग कहेंगे आपका मॉड्यूलेशन हो रहा है और आपका एनालॉग ही है, लेकिन तब भी हम चेंज करें एनालॉग में तब भी हम कहेंगे कि मेरा मॉड्यूलेशन ही हो रहा है। इसका हो जाएगा आपका बोथ ए एंड बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं हम लोग। The number of O S I model, O S I model में कितना लेयर होते हैं? ऑप्शन नंबर ए तीन, ऑप्शन नंबर बी सात, ऑप्शन नंबर बी सी पाँच, ऑप्शन नंबर डी नौ। देखिए इसमें हम पूछे ओ एस आई लेयर, इसमें हम ये नहीं पूछे T C P I P layer. तो ओ एस आई में कितना होता है आपको? आपको होता है सात लेयर होता है। इसका हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Which of the following which layer of T C P I P is the combination of three layer of O S I.
आपका जो कह रहे हैं इसमें कि इसमें से कौन सा आपका जो T C P I P layer में प्रोटोकॉल होता है वो तीन लेयर का आपका कॉम्बिनेशन होता है। Option number A physical layer, option number B network layer, option number C transport layer या option number D application layer. तो आपका एप्लीकेशन लेयर और तीन लेयर का कॉम्बिनेशन होता है, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं हम लोग। Optical fibre transport signal in the form of, आपका जो होता है ऑप्टिकल फाइबर, आजकल तो नेट के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, मैक्सिमम हम लोग ऑप्टिकल फाइबर यूज़ करते हैं। और आने वाले टाइम में आपका जितना तार है ना जब खत्म हो जाएगा तो आपको ऑप्टिकल फाइबर ही कम आएगा। तो ऑप्टिकल फाइबर के अंदर हम लोग डेटा को भेजते हैं तो किस फॉर्म में भेजते हैं? ऑप्शन नंबर ए बिट के फॉर्म में, ऑप्शन नंबर बी वेव के फॉर्म में, option number C electric current के फॉर्म में, या ऑप्शन नंबर डी लाइट के फॉर्म में। देखिए आपका जो ऑप्टिकल फाइबर है ना उसके अंदर अगर हम डेटा भेज रहे हैं, सिग्नल भेज रहे हैं, तो हम लोग लाइट के फॉर्म में भेजते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं। Coaxial cable and twisted pair transport signal in form of. आपको पता है कि हम लोग ऑप्टिकल फाइबर तो यूज़ कर रहे हैं आज, लेकिन ऑप्टिकल फाइबर से पहले हम लोग तार यूज़ करते थे तो तार का नाम था को एक्सियल टेबल नाम था और नाम था ट्विस्टेड पेयर नाम था। को एक्सियल पेयर में हम लोग एक तार यूज़ करते हैं और ट्विस्टेड पेयर में हम लोग दो तार यूज़ करते हैं। तो हम लोग को एक्सियल टेबल और अब ट्विस्टेड पेयर, उसमें हम लोग अगर ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं सिग्नल को तो वो किस फॉर्म में करेंगे? ऑप्शन नंबर ए बिट के फॉर्म में, ऑप्शन नंबर बी वेव्स के फॉर्म में, option number C electric current के फॉर्म में, या ऑप्शन नंबर डी फोटोन के फॉर्म में। देखिए हम लोग लाइट के ही हम लोग आपका जो होता है ना फोटोन, फोटोन क्या होता है? Smallest unit of light is called photon. लेकिन इसका आपका आंसर क्या होगा? इसका आपका आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिक करंट। हम लोग को एक्सियल टेबल के अंदर या फिर ट्विस्टेड पेयर के अंदर अगर हम लोग कोई चीज़ भेज रहे हैं डेटा को तो हम लोग भेजेंगे इलेक्ट्रिक करंट के अंदर। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं। Which medium is fastest for transferring data. अगर हम डेटा को भेज रहे हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस तो आपका बेस्ट कौन है, मतलब फास्टेस्ट कौन है? ऑप्शन नंबर ए आपका optical fibre, option number B coaxial cable, option number C twisted pair, या option number D all of the equal. हम लोग ऑप्टिकल फाइबर को इसलिए यूज़ कर रहे हैं वो सबसे फास्टेस्ट है, लेकिन अगर पूछेंगे तीनों में सबसे ज़्यादा कमज़ोर कौन होता है तो सबसे मेरे कमज़ोर में ऑप्टिकल फाइबर ही होता है। मतलब अगर वो ख़राब हो जाए तो बहुत पैसा लेता है बनने के लिए, लेकिन हाँ सबसे फास्ट कौन होता है? फास्ट आपका ऑप्टिकल फाइबर ही होता है। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं हम लोग question number forty two, properties of unguided media और वायरलेस मीडिया। ये क्या होता है? वायरलेस मीडिया मतलब कि ऐसा मीडिया जिसमें आप अगर ट्रांसफर कर रहे हैं डेटा को तो उसके लिए आपको तार नहीं चाहिए, आपको कोई तरह का मीडियम नहीं चाहिए। तो आपको इस तरह के आपका प्रॉपर्टीज़ का क्या होता है? Option number A it transport electric magnetic wave, option number B signal broadcast through free space, option number C not restricted to conductor, option number D all of the above.
अगर हम बात करें कि वायरलेस मीडिया, अगर वायरलेस मीडिया होगा तो वो अगर ट्रांसफ़र करेगा आपको तो वेव फॉर्म में करेगा, ना कि लाइट के फॉर्म में करेगा। और कौन वेव फॉर्म करेगा तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फॉर्म करेगा, ये आपको सही है। बी क्या है, signal broadcast through free space. आपका सिग्नल कैसे जाएगा जब आपके पास कोई कंडक्टर नहीं, कंडक्टर ही नहीं है तो सिग्नल भेजने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं स्पेस का। Option number C not restricted to conductor, आपको इसमें कंस्ट्रक्टर नहीं चाहिए होता है क्योंकि बिना कंस्ट्रक्टर के ही वो डेटा को कैच कर लेता है। इसका आपको हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं हम लोग, एग्जाम्पल ऑफ वायरलेस मीडिया। हम लोग जो वायरलेस मीडिया यूज़ करते हैं नेटवर्किंग के अंदर, तो उससे उसका एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है। Option number A radio wave, option number B microwave, option number C infrared waves, option number D all of the above. देखिए आपका रेडियो वेव, आपका माइक्रोवेव्स और आपका इंफ्रारेड वेव, ये तीनों वेव बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप नेटवर्किंग में पढ़ रहे हैं तो। तो तीनों को तीनों आपका वायरलेस मीडिया का एग्जाम्पल है। इसका हो जाएगा आपको option number D. Properties of microwaves, आपका ये होता है माइक्रोवेव होता है, इसका प्रॉपर्टीज क्या क्या होता है। Option number A unidirectional, option number A tall antenna required, option number C frequency range up to तीन सौ गीगाहर्ट्ज़। यूनिडायरेक्शनल क्या होता है, मतलब होता है कि अगर आपको कोई, अगर कोई सिग्नल सेंडर है, सेंडर अगर आपको आपसे आपको अगर भेज रहे हैं, कोई भी तरह मैसेज भेज रहा है तो वो एक डायरेक्शन में ही जाएगा, उसका डायरेक्शन कहीं और नहीं हो जाएगा। टॉल एंटीना अगर डायरेक्शन एक रहेगा तो कैच करने के लिए आपको जो होता है एंटीना वो आपको लॉन्ग रहेगा, वो आपको टॉल रहेगा। ऑप्शन नंबर सी क्या है, फ्रिक्वेंसी रहेगा इसका वो 300 गीगाहर्ट्ज़ के तक रहेगा, मतलब जीरो से लेकर 300 गीगाहर्ट्ज़। अब इसको हो जाएगा आपको ऑल। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं हम लोग, प्रॉपर्टीज ऑफ इंफ्रारेड वेव। देखिए use for short range medium, आपका जो होता है इंफ्रारेड वेव हम यूज करते हैं ना, मान लीजिए हम यूज करते हैं घर का रिमोट हो गया, हम एसी ऑन करना है, एसी ऑफ करना है, उसमें होता है ना लाइट, वो आपका इंफ्रारेड वेव होता है। तो इसका प्रॉपर्टीज क्या क्या होता है, पहले तो प्रॉपर्टी क्या है इसका, use for short range medium, सही है। ऑप्शन नंबर बी क्या है, इसका फ्रिक्वेंसी है ना तीन सौ गीगाहर्ट्ज़ से लेकर चार सौ टेराहर्ट्ज़ तक रहता है, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर सी क्या है, कैन नॉट पेनिट्रेट वॉल, अगर वॉल में छेद कर देता है तो हम लोग यूज़ क्यों करते हैं घर के रिमोट में। इसका आपको हो जाएगा डी ऑल ऑफ डीज। मैं इसमें टिक मार देता हूँ। अब देखता हूँ क्वेश्चन नंबर 46, आपको टी सी पी I P का फुल फॉर्म क्या होता है। तो मैं क्वेश्चन आपको छोड़ देता हूँ, आप लोग इसको पढ़ें, T C P I T C P I P का फुल फॉर्म क्या होता है और हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करें इसका फुल फॉर्म क्या होता है। अब देखते हैं हम question number 47, which O S I is divided into media access layer और लॉजिकल लेयर। देखिए आपका जो होता है data link layer, physical layer के बाद क्या आता है आपको, फिजिकल लेयर के बाद आता, आता है आपको डेटा लिंक लेयर, आपको ओ एस आई मॉडल में। तो वो आपको दो हिस्से में होता है डिवाइड। आपको दो हिस्से में क्या क्या होता है, एक का नाम होता है आपका मीडिया एक्सेस लेयर होता है और दूसरे का नाम होता है आपका logical address layer, logical control layer होता है। तो आपका डेटा लिंक लेयर दो हिस्से में होता है डिवाइड, आपको ये भूलना नहीं है, ये क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में। अब देखते हैं question number 48, geometric arrangement of device on the network is called. अगर आप बहुत सारे डिवाइस है, आपके पास द-, दस डिवाइस है, बीस डिवाइस है, उस डिवाइस को हम अरेंज करते हैं ताकि मेरा डेटा ट्रांसफर ईजी हो सके और कोई प्रॉब्लम नहीं हो, तो उसको हम लोग क्या, उस अरेंजमेंट को हम लोग क्या कहते हैं। Option number A protocol, option number B media, Option number C LAN, option number D topology. हम लोग कहते हैं उसको टोपोलॉजी कहते हैं। मतलब टोपोलॉजी क्या होता है आपको? टोपोलॉजी होता है आपको ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट ऑफ डिवाइस, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग आज का क्वेश्चन नंबर देखते हैं forty nine. Dash topology require a multi point connection. आपका कौन सा टोपोलॉजी में मल्टी पॉइंट कनेक्शन होता है? Option number A star, option number B mesh, option number C ring, option number C D bus. आपका बस में क्या होता है ना, आपका बस में एक सिंगल लाइन है, ठीक है। मान लीजिए एक, एक आदमी यहाँ पे चला रहा है सिस्टम, एक आदमी सिस्टम चला रहा है यहाँ पे चला रहा है, फिर अब खुद आगे बढ़ेगा तो सिस्टम आदमी यहाँ पे चला रहा है, फिर आगे बढ़ेगा अब सिस्टम तो आदमी सिस्टम यहाँ पे चला रहा है। तो इसमें क्या होता है ना, इसमें मल्टी पॉइंट बहुत होता है इसमें आपको। तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बस। आपका बस जो होता है वो मल्टी पॉइंट कनेक्शन पे ही बना रहता है। अब देखते हैं हम लोग question number fifty, internet access by transmitting data, digital data over wires of logical local telephone work provided by. अब पता है ना पहले के टाइम पे जो हम लोग नेट यूज करते थे वो हम लोग किसे किसे यूज़ करते थे, वो हम लोग यूज़ करते थे with the help of wire of local telephone network. हम लोग पहले जो नेट यूज, नेट यूज करते थे, जो लोग यूज करते थे नेट, उनसे पूछेगा जाएगा ना आप कि आप नेट किस तरह यूज करते थे, तो बोलेंगे कि वो टेलीफोन का तार था, उस तार के हेल्प से वो लोग नेट चलाते थे। तो हम लोग तो उसमें हम लोग कहते क्या हैं, option number A lease line, option number B digital scriber subscriber line, option number C digital signal line, option number D digital lease line. तो उस तरह हम कहते हैं डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। ये आपको पुराना टेक्निक है जिसकी मदद से हम लोग इंटरनेट को चला सकते हैं। इसका आपको पचास का ऑप्शन नंबर बी हो गया। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन देखते हैं। Which topology has bi directional link between each possible node. मतलब ऐसे कौन टोपोलॉजी है जिसके पास हर, हर टोपोलॉजी के बाद दो डायरेक्शन होता है, चाहे वो आगे जाए या पीछे जाए। देखिए अगर हम बनाएंगे एक तरीके का रिंग टोपोलॉजी, इसमें क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे अगर मान लीजिए एक पॉइंट यहाँ पे है, एक आपका पॉइंट यहाँ पे है, एक पॉइंट आपका यहाँ पे है, एक पॉइंट आपका यहाँ पे है, एक पॉइंट आपका यहाँ पे है। तो हर पॉइंट के बाद दो रास्ता है, चाहे वो आगे जाए या वो पीछे जाए, चाहे वो आगे जाए या वो पीछे जाए। मतलब कि अगर बात करेंगे दो डायरेक्शन का, तो एक ऑप्शन आपका चार ऑप्शन है, मेश टोपोलॉजी है, रिंग टोपोलॉजी है, स्टार टोपोलॉजी है और अगर बस टोपोलॉजी है। आपका जो होता है रिंग टोपोलॉजी, उसके अंदर प्रॉपर्टी है कि एक बार वो दो डायरेक्शन को मूव कर सकता है, इसका हम मान लेते हैं रिंग टोपोलॉजी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देखते हैं हम लोग। इसमें क्या है आपका, which topology has hub to connect with every node. आपका हब क्या होता है, हब जब हम आगे नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे चैप्टर तो पढ़ लेंगे हब क्या होता है हम लोग उसमें। तो आपको हब जो होता है वो इन सब में से कौन सी टोपोलॉजी में हब लगा रहता है। Option number A star topology, option number B ring topology, option number C mesh topology, option number D bus topology. देखिए आपका जो होता है ना नोड, आपका नोड कनेक्ट होता है आपका एक यहाँ पे हब रहता है, हब एक तरह का है, हब एक तरह का आपका कनेक्टिंग डिवाइस है। तो आपको बीच में हब रहता है और आपके चारों तरफ, मतलब कि आपको देखिए यहाँ पे एक सिस्टम हो गया, आपको यहाँ पे एक सिस्टम हो गया, आपको यहाँ पे एक सिस्टम हो गया और आपको मान लीजिए यहाँ पे सिस्टम हो गया, तो वो आपको इस तरह कोई अरेंजमेंट रहता है। तो ये आपको किसमें रहता है? तो option number A star topology, option number B ring topology, option number C mesh topology, option number D bus topology. आपका जो कनेक्शन होता है ना उसको हम लोग कहते हैं स्टार टोपोलॉजी। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आज का 53 देखते हैं हम लोग। Which is highest reliability topology, सबसे ज़्यादा रिलायबल टोपोलॉजी कौन से है सब में से? Option number A star topology, option number B ring topology, option number C tree topology, option number D आपका मेश टोपोलॉजी। देखिए रिलायबल का मतलब क्या होता है, मतलब कि अगर आपका एक रास्ता ख़राब भी हो जाए ना तो भी आपका कनेक्शन टूटे नहीं। देखिए आपका एक तरह का होता है, देखिए टोपोलॉजी क्या होता है, मान लीजिए आपका हर कोना में सिस्टम है, ठीक है, तो आपको इसमें क्या होता है ना कि आपका हर कोना, आपका हर कोना है ना वो सबसे लगा हुआ होता है। इस देखिए मान लीजिए आपको यहाँ पे चार है तो इससे भी लगा रहेगा, ये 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 आपका इससे भी लगा रहेगा, ये आपको इससे इससे, मतलब कि आपका एक टोपोलॉजी आपको सारे सिस्टम से जुड़ा हुआ है। इसको हम लोग कहते हैं मेश, इसको हम लोग कहते हैं मेश टोपोलॉजी, ताकि आपका कोई भी तरह का मान लीजिए एक रास्ता ख़राब भी हो जाए, मान लीजिए आपका रास्ता बंद हो गया, तब भी आपका ये, ये रहेगा, ये रहेगा, ये रहेगा करने के लिए, इसको हम लोग कहते हैं, हम लोग मेश टोपोलॉजी कहते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 54 देखते हैं। In mesh topology if N is a number of node then calculate the number of table और लिंक। अगर आपको इसमें नंबर ऑफ नोड आपका एन दिया हुआ है ना, मान लीजिए 5 दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है, तो नंबर ऑफ आपका तार निकल, निकल जाएगा, हम तार कितना यूज़ कर रहे हैं, नंबर ऑफ केबल कितना यूज़ कर रहे हैं निकाल सकते हैं। फॉर्मूला क्या है आपका, N by two, option number B N minus one by two, option number C N into N minus one by two, या फिर ऑप्शन नंबर डी टू एन। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा N into N minus one by two. इसके हेल्प से हम लोग निकाल सकते हैं कि मेरे पास कितना लगेगा, केबल लगेगा, हमको अगर बनाना है मेश टोपोलॉजी तो। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 55 देखते हैं हम लोग। Which networking device use to connect LAN और सेंट्रल डिवाइस। देखिए आपका जो होता है ना, ये हब हो गया, रिपीटर, ब्रिज, स्विच, ये सब क्या है, ये सब आपका नेटवर्किंग डिवाइस है। अगर आपको नेटवर्किंग में बहुत दूर तक डेटा को भेजना है, डेटा को सही से भेजना है, डेटा को जहाँ एड्रेस है वहीं भेजना है, तो हमको चाहिए आपको डिवाइस चाहिए, ताकि मेरे डिवाइस मेरे डेटा को आसानी से पहुंचा सकता है, उसमें कोई तरह की प्रॉब्लम नहीं हो, वो कनेक्शन काम करता है। मतलब इससे क्या है, नेटवर्किंग डिवाइस क्या है, एक तरह का कनेक्टिंग डिवाइस है जो आपको दो अलग अलग नेटवर्क को ऐड करता है। तो क्वेश्चन क्या है इसमें कि which networking device use to connect LAN और सेंट्रल डिवाइस, इसमें कौन सा डिवाइस है जो आपको लैन और सेंट्रल डिवाइस को जोड़ता है। Option number A bridge, option number B hub, option number C, option number A था repeater, B hub, C bridge और डी स्विच। मैंने पहले बताया था आपको यहाँ पे, देखिए ये क्या है आपको, ये लैन वायर है और ये आपको हब है। तो अगर लैन वायर और लैन वायर को जोड़ेंगे हम लोग, हम लोग किससे जोड़ेंगे, हम लोग जोड़ेंगे हब से जोड़ेंगे। आपको सेंट्रल डिवाइस हब कहते हैं हम लोग, तो उसको हम लोग, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम लोग हब कहते हैं। इसका हो जाएगा option number B. Central device को भी हम लोग हब कहते हैं, याद रखिएगा हम लोग अभी बात आपको।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स देखते हैं हम लोग। Which device amplify the signal when the transport over the long distance. अगर हम डिस्टेंस मेरे बहुत लॉन्ग है और हम चाहते हैं हर कुछ दूर पे मेरा डिस्टेंस, मेरा जो सिग्नल है ना उसके अंदर एम्पलीफाई होता रहे, मतलब उसका वैल्यू बढ़ता रहे ताकि वो डिस्टेंस ख़त्म नहीं हो जाए, वो आपको पहुँचते पहुँचते उसका डेटा ख़त्म नहीं हो जाए। तो हम लोग इस तरह के डिवाइस को क्या कहते हैं? Option number A hub, option number B bridge, option number C repeater, या ऑप्शन नंबर डी राउटर। आपका जो होता है ना रिपीटर, इसका काम ही यही है रिपीटर का कि हर कुछ दूर पे आपको रिपीटर लगा देंगे ताकि आपका सिग्नल में एम्पलीफिकेशन होता रहे, वो आपको सिग्नल लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कर सके। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 57 देखते हैं। Which device act as a protocol translator who join two different network protocol together? ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको इसमें बोल रहा है आपको कि आपको कौन सा ऐसा डिवाइस है जो आपको दो अलग अलग प्रोटोकॉल को ऐड करता है और उसके एक और नाम क्या है? Protocol translator. Option number A gateway, option number B repeater, option number C switch, option number D router. तो आपको हो जाएगा गेटवे। अब गेटवे सबसे इंपॉर्टेंट आपका कनेक्टिंग डिवाइस आपको याद रखना है। इसको हो जाएगा गेटवे काम किया है, दो अलग प्रोटोकॉल को ऐड करना और उसको कहते हैं हम लोग प्रोटोकॉल ट्रांसलेटर। अब देखते हैं हम question number 58, which device that join various component of LAN. इन सब में से कौन सा डिवाइस है जो आपको मैक्सिमम ऑफ कंपोनेंट को हम लोग लैन से ऐड कर लेते हैं? Option number A router, option number B repeater, option number C switch, option number D gateway. आपका होता है ना स्विच, स्विच का वो स्विच के लिए हम लोग बहुत सारे अलग अलग डिवाइस को ऐड कर सकते हैं। लैन, अगर आपका लैन वायर है बहुत सारा तो उन सबको जोड़ना वो एक सिंगल डिवाइस है, तो हम लोग विद हेल्प ऑफ स्विच ये काम कर सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं हम लोग आज का लास्ट दो question. The method of communication in which the method of communication in which transmission takes place in both direction but only one direction at a time. अगर बताना है कि अगर आपका ट्रांसफ़र तो हो रहा है, कम्युनिकेशन में ट्रांसफ़र तो हो रहा है और ट्रांसफ़र बहुत दोनों तरफ ही हो रहा है, लेकिन आपको एक बार में एक डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो हम उसको क्या कहेंगे? Option number A simplex, option number B four wire circuit, option number C full duplex, option number D half duplex. इसका आपको हो जाएगा हाफ डुप्लेक्स। आपका ट्रांसफ़र तो हो रहा है, आपका डायरेक्शन दोनों तरफ हो रहा है, लेकिन आपको एक बार में एक ही हो रहा है, इसका आपको हो जाएगा हाफ डुप्लेक्स। अब देखते हैं हम लोग question number sixteen number A R P C. R P C का फुल फॉर्म आपको यार पूछता है कि आर पी सी का फुल फॉर्म क्या होता है, आपको याद रखना है आर पी सी का होता है रिमोट प्रोसीड्योर कॉल। तो आर पी सी जो होता है आपका, उसको आपको इनिशिएट कौन करता है, उसको आपको स्टार्ट कौन करता है? Option number A server, option number B client, option number C client and the server, client after server, option number D a third party. देखिए आपका होता है ना आर पी सी, इसको आपको इनिशिएट करता है क्लाइंट, और क्लाइंट आपको इसको इनिशिएट करेगा तभी जाके उसको आगे काम हो पाएगा। इसका हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी। आज मेरा लेक्चर खत्म होता है और आपको जो चाहिए पीडीएफ तो मेरा ग्रुप में ज्वाइन ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगा। आप मेरे ग्रुप का लिंक आपको आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक करें, आप मेरे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करने हैं तो, और मेरे वीडियो को शेयर करें। Thank you very much.